Hello friends, how are you all? I hope you all are doing well. So today is our lecture on Pradhan Mantri Awas Yojana. Okay, so one short video में इसको भी हम कवर करेंगे, तो लास्ट तक ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, ठीक है, ताकि आपको पूरा कॉन्सेप्ट इसके बारे में पता चले, ठीक है। तो पहले हम देख लेते हैं कि आज की वीडियो में रहने क्या वाला है, ठीक है। तो ये वीडियो भी बहुत इंटरेस्टिंग साबित होने वाला है, ठीक है। तो हम पहले देखेंगे इसमें बैकग्राउंड क्या था इस स्कीम का, इंदिरा आवास योजना क्या है, गैप्स क्या थे उसमें, pradhan Mantri aawas yojana के बारे में पढ़ेंगे, pradhan Mantri aawas yojana ग्रामीण क्या है, सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस क्या है, सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस और सेंसस 2011 में डिफरेंस क्या है, फीचर्स क्या रहे pradhan mantri aawas yojana ग्रामीण के, उसकी परफॉर्मेंस क्या रही और उसकी एक्सटेंशन जो अभी तक अभी हुई है कहाँ तक हुई है, ये सब हम डिटेल में कवर करेंगे। फिर हम देखेंगे pradhan mantri aawas yojana अर्बन, उसके फीचर्स एंड उसके जो चार फोकस एरियाज है उसको डिटेल में कवर करेंगे, क्लैप पोर्टल क्या है और नेशनल और स्टेट लेवल पे pradhan mantri aawas yojana अर्बन की परफॉर्मेंस क्या है। ओके, सो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। So be patient and keep watching the video. Okay, so before starting the lecture I will discuss a motivation quote with you that ships don't sink because of the water around them. Ships sink because of the water that gets inside them. Don't let what's happening around you get inside you and weigh you down. Okay, so मैंने बच्चों के बहुत सारे कमेंट पढ़े कि मैम हमारा पढ़ने का मन नहीं कर रहा because कि जो JKSSB ने अभी किया है तो उसकी वजह से ऑफ कोर्स किसी का भी नहीं करेगा, ठीक है। तो ये एक लॉन्ग प्रोसेस होता है गाइस प्रिपरेशन का, ये अब हम सब जानते हैं। तो इसमें जब हम लॉन्ग टर्म में प्रिपरेशन, प्रिपरेशन करते हैं, इतने मंथ्स दे के, इतने ईयर्स दे के, और बाद में अगर हमारे साथ ये होता है, ये रिज़ल्ट हमें मिलता है कि फ्रॉड है, पैसे दे के ये सब हुआ है, तो ऑफ कोर्स हम डीमोटिवेटेड फील करेंगे। मगर ये कहना कि पढ़ने का मन नहीं कर रहा है तो अभी पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, तो पढ़ने का हमेशा फ़ायदा होता है गाइस। कभी भी पढ़ाई जो पढ़ा हुआ है, रीड किया हुआ है, स्टडी किया हुआ है, वो कभी वेस्ट नहीं जाता, और जो स्किल सीखी हुई है वो भी कभी वेस्ट नहीं जाती, ठीक है। तो पढ़ा हुआ, सीखा हुआ मेहनत कभी वेस्ट नहीं जाती, वो कहीं ना कहीं कभी ना कभी आपकी यूटिलाइज हो जाएगी और इवन यहाँ पे भी सब चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। I hope so and I pray to God कि जो भी ये गलत हुआ है वो सब ठीक हो जाए और बच्चे एक सही दिशा में सही तरह से रिक्रूट होए और एक ट्रांसपेरेंट जो इन्वायरमेंट है वो चले, ठीक है। ये सब बहुत गलत चीज़ें हैं जो हो रही हैं, मगर आपको अपनी पढ़ाई कंटिन्यूअस रखनी है गाइस, ठीक है। तो पढ़ा हुआ कभी वेस्ट नहीं जाता है, ठीक है। इस तरह से कहना कि ये तो अभी वेस्ट है तो ये कोई बात नहीं होती है, ठीक है। I know this is very demotivation for you guys, but there are lots of students, ठीक है। आप अकेले नहीं हो, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं और सब ठीक हो जाएगा, मैं यही उम्मीद करती हूँ, ठीक है। तो अपने दिमाग में ये बातें मत घुसने दीजिए अपना आप काम करते रहिए, ठीक है। आप साइड वाइज कोई स्किल भी सीख सकते हैं, ठीक है, जो आपको फाइनेंशियली सपोर्ट कर सके और आगे बढ़ने में हेल्प कर सके। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का lecture. So first we will discuss the background of the scheme, ठीक है। तो सून आफ्टर द इंडिपेंडेंस, ठीक है, जब रिफ्यूजीज आने लगे इंडिया में तो एक पब्लिक हाउसिंग प्रोग्राम इंडिया में स्टार्ट हो गया, जिसके अंडर हाउसेस प्रोवाइड किए जाने लगे इनको रिहेबिलिटेट करने के लिए, ठीक है। तो उसके बाद फाइव ईयर प्लान लॉन्च हुए, तो उसके उस दौरान प्राइम मिनिस्टर नेहरू ने village housing programme that is V H P launch किया, जिसके अंदर इंडिविजुअल्स को फाइव थाउजेंड रुपीज़ दिए गए ताकि वो अपने हाउसेस को कंस्ट्रक्ट कर सकें, ठीक है। तो इस स्कीम के अंडर सिर्फ सिक्सटी सेवन थाउजेंड हाउसेस ही बिल्ड हुए by the end of the fifth five year plan, ठीक है। फिर एक और स्कीम लॉन्च हुई, that is houses house sites cum construction assistance scheme H C S C A S H S C A S. Okay, so ये स्कीम भी लॉन्च हुई। तो इस स्लाइड में इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है जो आपने याद रखना है, नेक्स्ट स्लाइड में इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ठीक है। तो इंदिरा आवास योजना ये इंपॉर्टेंट हो जाती है गाइस। ये कब लॉन्च हुई? नाइनटीन एटी फाइव में। और लॉन्च किसने की ये? तब के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? That is prime minister Rajiv Gandhi. उन्होंने ये स्कीम लॉन्च की और इसके अंडर रूरल हाउसिंग, मतलब जो रूरल गांव में हाउसेस थे वो बिल्ड किए जाने लगे। और इसमें टारगेट पहले कौन सी जो इंडिविजुअल वो रखे गए, that are S C S T and minorities जो पॉपुलेशन थी उनको टारगेट किया गया, उनके लिए हाउसेस बिल्ड किए जाने लगे इस स्कीम के अंडर। ओके, देन फिर ये जो स्कीम है ग्रेजुअली एक्सटेंड हुई और इसने जो बिलो पॉवर्टी लाइन है, जो non S C S T category के हैं और बिलो पॉवर्टी लाइन है, उसको भी इसके अंदर इंक्लूड किया जाने लगा, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हुआ कि इंदिरा आवास योजना क्या थी, इसको किसने लॉन्च किया, ठीक है। तो हम ये इंदिरा आवास योजना क्यों पढ़ रहे हैं इसका मैं अभी आपको बताती हूँ, ठीक है। तो बेसिकली था क्या, ठीक है, इंदिरा आवास योजना देखिए हमने मनरेगा स्कीम पढ़ी थी, ठीक है, उसके अंडर भी हमने देखा था कि किस तरह से जो मनरेगा स्कीम का ओरिजिन हुआ था। वहाँ पे मैंने आपको एक स्कीम पढ़ाई थी, याद होगा जिसने पहला लेक्चर देखा होगा, that is R L E G P, that is rural landless employment guarantee programme, ठीक है। तो उस स्कीम की ही ये सब स्कीम है क्या, इंदिरा आवास योजना। उस स्कीम के अंदर एक सब स्कीम आती है इंदिरा आवास योजना, जिसके अंदर रूरल हाउस, रूरल में जो लोग रह रहे हैं, ठीक है, S C S T minorities है, उनको हाउसेस प्रोवाइड किए जाने लगे, ठीक है। तो इनका ऑब्जेक्टिव क्या था, एस सी एस टी को हाउसेस प्रोवाइड करना, फ्रीड बाउंडेड, बाउंडेड लेबरर्स को हाउसेस प्रोवाइड करना, ठीक है। तो फ्रीड बाउंडेड लेबरर्स बेसिकली क्या हो गए, वो लेबरर्स हो गए जो कि मतलब अगर किसी से पैसा ले लेते हैं, कुछ ऐसे लेबरर्स होते हैं ना जो किसी से पैसा वगैरह ले लेते हैं और फिर उनके लिए काम करते हैं, ठीक है, उस डेट को चुकाने के लिए उनके लिए काम करते हैं। तो ये वाले लेबरर्स भी इसमें इंक्लूड हुए। फिर इसमें non S C S T category, ठीक है, जो बिलो पॉवर्टी लाइन, जो मैं आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ, ओके। यहाँ पे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है गाइस कि मैं इंदिरा आवास योजना मैं आपको क्यों पढ़ा रही हूँ, ठीक है, तो ऐसे ही पढ़ा नहीं रही हूँ। तो यही आगे चल के क्या बनी, pradhan mantri awas yojana ग्रामीण बनी, ठीक है। हम देखेंगे आगे कि pradhan mantri awas yojana ग्रामीण क्या है, अर्बन क्या है, ठीक है। अगर आप यहाँ अभी तक ये याद रखिए कि इंदिरा आवास योजना ही बाद में क्या बनी, pradhan mantri awas yojana बनी, ग्रामीण वाला पार्ट बना with the effect from first April 2016, ठीक है। अब 2016 में किसकी सरकार थी, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की सरकार थी। तो वो इंदिरा आवास योजना का नाम कैसे रखते, ठीक है, तो इंदिरा दूसरी पार्टी के नाम तो रखेंगे नहीं, ठीक है। तो और भी इसमें बहुत सारे लिमिटेशन थी, इसके दौरान इन्होंने इनका इस, इस स्कीम का नाम चेंज करके pradhan mantri awas yojana कर दिया, ठीक है। तो क्या क्या गैप्स थे इंदिरा आवास योजना में जिसकी वजह से pradhan mantri awas yojana को लॉन्च किया गया। तो क्या था पहला, that is non assessment of housing, ठीक है। तो इनका कोई पर्टिकुलर जो भी हाउसेस बन रहे थे इनका कोई भी इवेल्युएशन नहीं किया जा रहा था कि कैसे ये बन रहे हैं, किस तरह से बन रहे हैं, ठीक है। तो पर्टिकुलर की इवेल्युएशन नहीं हो पा रही थी। Lack of integration with other schemes, ठीक है, यहाँ पे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है पॉइंट कि इसकी कोई भी इंटीग्रेशन नहीं थी, दूसरी जो भी स्कीम्स है उनकी इसकी कोई भी क्या थी, इंटीग्रेशन नहीं थी, कोई भी जुड़ी हुई ये स्कीम नहीं थी, ठीक है। तो उसकी वजह से भी इसका एक वीकर पॉइंट हो गया। Next one is weak monitoring, ठीक है, कोई भी इसका मॉनिटरिंग का किस तरह से ये स्कीम जा रही है, किस तरह से ये फंड्स रिलीज हो रहे हैं, ठीक है, इसका भी कोई आता पता नहीं था। फिर नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है lack of transparency in selection of the beneficiaries, ठीक है। अब जो बेनिफिशरीज हमने देखे एस सी एस टी, ठीक है, अब सारे ही एस सी एस टी गरीब थोड़ी ना होते हैं जो रूरल एरियाज में रह रहे हैं, ठीक है, ऐसा नहीं होता। तो उसमें भी कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं थी कि जो बेनिफिशरी जिनको ये बेनिफिट एक्चुअल में चाहिए क्या उनको मिल पा रहा है, तो इसमें भी कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं थी कि ये एक्चुअल बेनिफिशरीज हैं या नहीं, ठीक है। फिर क्वालिटी ऑफ हाउसेस वो भी अच्छी नहीं थी, और लैक ऑफ टेक्निकल सुपरविजन, ठीक है, वहाँ पे टेक्निकल सुपरविजन भी नहीं था, कुछ भी ऐसा नहीं था जो ये स्कीम जो आगे कंटिन्यू हो पाती, ठीक है। तो इतने सारे इसके गैप थे, इसकी वजह से हमने हमने नहीं लॉन्च किया, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने लॉन्च किया। तो क्या लॉन्च कर दिया उन्होंने, pradhan mantri awas yojana.
ठीक है। तो एक इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ताकि अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोवाइड किया जाए पोर को, ठीक है। तो पोर को अफोर्डेबल हाउसेस प्रोवाइड किए जाए, ठीक है। दो करोड़ तक का टारगेट था इसमें कि अफोर्डेबल हाउसेस मिल जाएंगे कब तक, थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक। यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट हो जाते हैं कि यहाँ तक ये टारगेट था पहले, ठीक है। अब आगे मैं बताऊंगी कि किस तरह से एक्सटेंड हुआ और क्या-क्या इसमें कमियाँ रही। तो आप पहले याद रखिए कि इसका जो स्कीम का टू थाउजेंड सिक्सटीन से, टू थाउजेंड सिक्सटीन से जो लॉन्च हुई और इसका ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक इसका टारगेट था, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट हो गया यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू, ठीक है। अब यहाँ पे मेजर इंपॉर्टेंट, अ, जो आ जाता है कि इसकी कंपोनेंट्स, ठीक है। तो PMAY के अंदर कंपोनेंट्स हैं, दो कंपोनेंट्स हैं, ठीक है। Very important guys. First one is the Pradhan Mantri Awas Yojana urban and Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin. देखो अर्बन एरियाज में भी, देखो शहरों में जो लोग रह रहे हैं वो सारे ही अमीर थोड़ी ना होते हैं, जो शहरों में रह रहे हैं वो देखते होंगे, और जो ग्रामीण में है वो भी अलग तरह के होते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग इनका क्राइटेरिया होता है। तो इन्होंने बहुत अच्छे से इनको वेल डिफाइन किया कि अर्बन के लिए अलग से स्कीम इसके अंडर लाई और ग्रामीण के लिए अलग से स्कीम अंडर लाई, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा आ जाता है, पहले हम क्या करेंगे, pradhan mantri aawas yojana ग्रामीण को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसके अंडर हमने पहले ही देख लिया कि ये लॉन्च कब हुई, फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड सिक्सटीन में, जब हमने इंदिरा आवास योजना, हमने नहीं किया बेसिकली, मैं क्यों बोल रही हूँ अपना ही नाम, इंदिरा आवास योजना को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इसका नाम बदल के pradhanmantri aawas yojana ग्रामीण कर दिया, ओके। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, किस ऑब्जेक्टिव के अंदर इसका मेन जो थीम है वो है housing for all. This is very important, इसको मैं हाईलाइट करना भूल गई, मगर आप इसको हाईलाइट ज़रूर करिएगा अपने नोट्स में, housing for all, okay. So ministry कौन सी इन्वॉल्व है, again ministry of rural development, क्योंकि ये ग्रामीण की बात हो रही है, ओके। सो इसका एम क्या था, यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इस स्कीम के अंडर एम क्या था इसका, that is two point nine five crore पक्का हाउसेस, ठीक है। कच्चे हाउसेस नहीं बनाने हैं, पक्के हाउसेस बनाने हैं, ठीक है, with basic amenities to our rural families by the end of March twenty twenty two. March end क्या हो गया, थर्टी फर्स्ट मार्च, ठीक है। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है या गाइस, ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है कि कितने हाउसेस हैं और बेसिक अमेनिटीज़। बेसिक अमेनिटीज़ क्या होगी गाइस, टॉयलेट वगैरह हो गया, एक क्लीन और एक सैनिटाइज्ड किचन हो गई, ठीक है। और भी जो, अम, हमारी, अ, क्या बोलते हैं, टैप वाटर हो गया, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट एसेंशियल्स हैं एक घर में ज़रूरी हैं एक अच्छी लाइफ जीने के लिए, उस घर में वो सब चीज़ें होंगी, ठीक है। तो ये ऐसे नहीं है कि ऐसे ही घर बनाए जाएंगे जिसका कोई मॉनिटरिंग नहीं है, तो पर्टिकुलर इसकी मॉनिटरिंग होएगी, पक्के हाउसेस होंगे और बेसिक अमेनिटीज़ जो चाहिए एक इंसान को घर में रहने के लिए वो सारे इसमें होंगी।
यहाँ तक क्लियर हुआ। फिर नेक्स्ट हम चलते हैं, इसकी बेनिफिशरीज देख लेते हैं कौन कौन सी इसकी जो बेनिफिट उठा सकते हैं। देखिए एस सी एस टी इसमें भी रहेगी, फ्रीड बाउंडेड लेबरर्स इसमें भी रहेंगे। मैं आपको समझा चुकी हूँ कि फ्रीड बाउंडेड लेबरर्स क्या होते हैं, है ना। फिर non S C S T categories रहेंगी, विडोज रहेंगी, ठीक है, एक्स सर्विसमैन रहेंगे, retired member of the paramilitary forces रहेंगे और डिसेबल्ड पर्सनस और माइनॉरिटीज़ इसके बेनिफिशरीज रहेंगे, ठीक है। तो ये अच्छे से आप नोट्स में लिख लीजिएगा कि कौन कौन से इसकी बेनिफिशरी हो सकते हैं। हो सकता है कि क्वेश्चन इस तरह से आएगी अमंग the following कौन सा इसका बेनिफिशरी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट आ जाता है guys, selection of the beneficiaries, ठीक है। प्रधानमंत्री जो इंदिरा आवास योजना थी वहाँ पे कोई भी सिलेक्शन प्रोसीजर नहीं था कि बेनिफिशरी किस तरह से होंगे। वहाँ पे सीधा लिखा हुआ था कि एस सी एस टीज होंगे और इस तरह से होगा, मगर कोई भी एक पर्टिकुलर किस तरह से बेनिफिशरी की सिलेक्शन होगी वहाँ पे ऐसा कोई भी जो प्रोविज़न नहीं था, मगर इसमें था, इसमें था और अभी भी है, ठीक है। तो socio economic caste census that is S E C C, ठीक है, socio economic caste census most important हो जाता है। ग्राम सभा के आ, के थ्रू जो भी हमारे पास डाटा है बेनिफिशरीज का वो लिया गया। जियो टैगिंग मैंने आपको पिछली वीडियो में समझाया था, उसके उससे भी बेनिफिशरीज का डाटा लिया गया कि कौन कौन सी जो लोग हैं जिनके पास हाउसेस नहीं हैं और जिनको हाउसेस प्रोवाइड किए जाने चाहिए, ठीक है। तो इस दौरान इस आ, जो प्रोसेस है यहाँ से उनकी सिलेक्शन की जाने लगी बेनिफिशरीज की जो इस स्कीम के अंडर आएंगे, ठीक है। ग्रामीण की बात हो रही है यहाँ पे, अर्बन की बात नहीं हो रही है, ठीक है। अब कॉस्ट शेयरिंग देखिए, अगर सेंट्रली क्या है ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ठीक है। मैंने आपको पिछली बार बताया था कि सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम क्या होती है और सेंट्रल सेक्टर स्कीम क्या होती है, ठीक है, ठीक है। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम में क्या होता है, स्टेट प्लस सेंटर का शेयर होता है, तो ऑफकोर्स इसमें भी क्या होगा, स्टेट और सेंटर का क्या होगा, शेयर होगा, ठीक है। तो कितना कितना रहेगा ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट गाइस। तो इसका इंपॉर्टेंट हो जाता है sixty to forty in the plain area, ठीक है। जो प्लेन एरियाज में वहाँ पे सेंटर का शेयर रहेगा six sixty percent and forty forty रहेगा स्टेट का, ठीक है। सेंटर का सिक्सटी एंड स्टेट का फोर्टी, और यहाँ पे सेंटर का कितना रहेगा, नॉर्थ ईस्ट ईस्ट और हिली एरियाज में कितना रहेगा, नाइन्टी is to ten, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ तक। Sixty to forty plain areas में रहेगा, ठीक है। सेंटर एंड स्टेट का देख लीजिएगा आप, और नाइन्टी टू टेन रहेगा नॉर्थ ईस्ट और हिली स्टेट्स में। और जो भी टोटल कॉस्ट यहाँ पे दी जाएगी उसका फोर परसेंट एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में चला जाएगा, ठीक है, जो भी ऑफिस लेवल पे वर्क होता है वहाँ पे। सो, अब हम देख लेते हैं कि socio socio economic caste census क्या होता है, ठीक है। तो सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस क्या होता है और इसका इसमें क्या रोल है, ठीक है। तो सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस, ठीक है, बेसिकली दो हज़ार ग्यारह में एक तो नॉर्मल सेंसस होता है, ठीक है, जिसमें पॉपुलेशन का इन्यूमरेशन किया जाता है। एक सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस होता है, ये बेसिकली क्या होती है, study of the socio economic status of the rural and urban households, ठीक है। सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस क्या हो गया बेसिकली, ठीक है, उनकी वेल्थ क्या है, एजुकेशन उनकी क्या है, उनके हाउसेस कैसे हैं, कच्चे हैं कि पक्के हैं, उन हाउसेस की वॉल्स कैसी हैं, ठीक है। बड़े सारे इनमें पैरामीटर्स होते हैं, मगर आप मेजर देख लीजिएगा, वेल्थ कैसी है, एजुकेशन कैसी है, हेल्थ कैसी है, उनके हाउसेस की जो वॉल्स हैं किस चीज़ से कंस्ट्रक्ट हुई हैं, ठीक है, स्टोन से हुई हैं, मड से हुई हैं, ठीक है, ये सब इसमें आ जाता है, ये सब इसमें कलेक्ट करते हैं डाटा। फिर ये कॉस्ट सेंसस जो है किसके कंट्रोल आता है, ये बेसिकली आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं सिर्फ आपकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए दिया हुआ है कि caste census ministry of home affairs, registrar general of India and census commissioner of India. तो ये registrar general of India and census commissioner of India कौन है इस समय, that is Vivek Joshi, ठीक है, जो अभी प्रेजेंट पे हैं ये है। तो आप मुझे बता सकते हैं कि 2011 में कौन थे जब लास्ट सेंसस हमारा हुआ, तो 2011 में रजिस्ट्रार जनरल और सेंसस कमीशन कौन थे, ठीक है। जो भी मैं आपको क्वेश्चन पूछती हूँ वो आपको पूरा वीडियो ख़त्म होने के बाद लास्ट में आंसर दीजिएगा, because आपकी कंसंट्रेशन ख़राब हो जाएगी बीच में, ठीक है। तो आप कहीं नोट डाउन करके रख सकते हैं वो क्वेश्चंस और लास्ट में मुझे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं उसका आंसर। देखिए गाइस, जब आप मुझे आंसर देते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, सही में मुझे मुझे ऐसा लगता है कि मैं सच में आपसे इंटरेक्ट कर रही हूँ और बहुत अच्छा लगता है मुझे आपका रिस्पॉन्स देख के, जो आप मुझे कमेंट करते हो और आप इतना पसंद करते हो वीडियो को, तो मैं बहुत अच्छा फील करती हूँ। और मैं पिछले तीन दिन से ये मतलब पीडीएफ और ये मटेरियल प्रिपेयर कर रही थी ताकि मैं आपको बेस्ट जो भी कंटेंट है वो दे सकूँ। और आप सब बहुत अच्छे बच्चे हो, ठीक है, आप बहुत अच्छे हो सच में, ठीक है। तो मैं बहुत इतने जल्दी मैं किसी से कनेक्ट नहीं होती हूँ जितना मैंने आपसे किया है, ठीक है। तो गाइस आप जो आंसर है वो वीडियो एंड होने के बाद में दीजिएगा, ठीक है, ताकि आप फुल कंसंट्रेशन से पहले आप ये समझ लीजिए, उसके बाद आप आंसर दे सकते हैं, ओके। और चलिए आगे हम पढ़ते हैं, ठीक है। तो मैं 2011 की बात कर रही थी कि कौन है इसके सेंसस कमिश्नर, तब कौन रहे थे, ठीक है। आपके जो जीके पोर्शन में डेमोग्राफी भी है, ठीक है, सेंसस भी है, तो उसमें आपको पता होना ये चाहिए। आप मुझे कमेंट सेक्शन में एंड में इसका आंसर दोगे कि 2011 में जो सेंसस हुआ उस समय, ओ सॉरी, ठीक है, तो उस समय सेंसस कमिश्नर कौन थे वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बात आती है कि सेंसस 2011 और सोशियो इकोनॉमिक सेंसस 2011 में जो फ़र्क क्या था, ठीक है, इन दोनों में फ़र्क क्या था। तो इसमें मेजर जो डिफरेंस है वो देखते हैं। पहले हम देख लेते हैं कि डेट्स कौन सी पे कंडक्ट हुआ था, ठीक है। तो सेंसस 2011 जो कंडक्ट हुआ था वो 9 टू 28 फरवरी हुआ था, और जो सेंसस 2011 वो 2011 में, 12 में और इवन फ्यू स्टेट्स में वेरिफिकेशन 2013 तक भी होती रही, ठीक है। मेजर डेट का डिफरेंस है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इस चीज़ के लिए, मगर ये एक आपको बेसिक आइडिया मैं दे रही हूँ कि क्या क्या इसका डिफरेंस था। देखिए यहाँ पे अब नाइन्थ ही क्यों, ठीक है, नाइन्थ से क्यों, बिकॉज हमारा नाइन्थ जो फेब है, ठीक है, नाइन्थ फेब है वो हमारा नेशनल क्या है, सेंसस डे होता है, ठीक है। नेशनल सेंसस डे हमारा कब होता है, नाइन फेब को, क्योंकि पहली दफ़ा जब हमारी नाइन फेब 1951 में हमारी सेंसस की गई थी तो ये नाइन फेब को हुई थी, इसलिए ये नेशनल सेंसस डे है, ठीक है। और जो हमारा सेंसस, ऐसे सेंसस डे होता है, वर्ल्ड सेंसस डे होता है, वो कब होता है, फर्स्ट अप्रैल को होता है। ओके, सो ये थोड़ी एडिशनल इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको दे दी, ठीक है। मेजर डिफरेंस यहाँ पे आता है कि जो पॉपुलेशन सेंसस है वो सेंसस एक्ट 1948 के अंडर कंडक्ट की जाती है गाइस, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और जो ये हमारी पॉपुलेशन सेंसस होती है, इसमें जो गवर्नमेंट है जो इंडिविजुअल पर्सनल की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो कॉन्फिडेंशियल रखते हैं, ठीक है, वो ओपन नहीं करते हैं, इसमें वो कॉन्फिडेंशियल रखी जाती है इस एक्ट के दौरान। मगर ये सोशो इकोनॉमिक कॉस्ट सेंसस इसको ओपन रखा जाता है और गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के लिए, क्योंकि तभी तो बेनिफिशरी का पता चलेगा कि कौन से लोग जो हैं हाउसेस के, मतलब जिनके पास हाउसेस नहीं हैं और उनको ये बेनिफिट पहुंचना चाहिए, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में ये डाटा जाएगा तो उसी तरह से ये आइडेंटिफाई होंगे। इसलिए ये वाला जो सोशियो इकोनॉमिक कॉस्ट सेंसस है ये सेंसस एक्ट 1948 के अंदर नहीं आता है, ये ओपन होता है फॉर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के लिए और यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है वो शेयर की जाती है पर्सनल लेवल पे भी, ठीक है, ताकि हमें बेनिफिशरी को हम आइडेंटिफाई कर सकें और उनको बेनिफिट दे सकें, ठीक है। फिर हम देख लेते हैं कुछ फीचर्स pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण के, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो मिनिमम मिनिमम साइज़ है हाउस का वो कितना रहेगा, 25 स्क्वायर मीटर, ठीक है, कितना रहेगा वो 25 स्क्वायर मीटर तक का मिनिमम जो साइज़ रहेगा वो रहेगा विथ हाइजेनिक कुकिंग स्पेस, ठीक है, खाना बनाने की जगह कैसी होगी, साफ सुथरी होगी, ठीक है। The unit assistance rupees one point two zero lakh दिया जाएगा प्लेन में और 1.30 लाख दिया जाएगा हिली एरियाज़ में, ठीक है। हिली एरिया में एरियाज़ में ज़्यादा क्यों, बिकॉज वहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन है वो डिफ़िकल्ट हो जाती है, इसलिए वहाँ पे कॉस्ट जो है वो ज़्यादा दी जाती है, ठीक है। तो the assistance of construction of toilets, ठीक है, मैंने आपको बोला कि बेसिक एम्यूनिटीज़ जो हैं वो भी होंगी, ठीक है। तो टॉयलेट्स तो पहले सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो वो दिया जाएगा स्वच्छ भारत मिशन के साथ, ग्रामीण के साथ इसको कन्वर्ज करके, इस स्कीम को मनरेगास के साथ कन्वर्ज करके, ठीक है। तो बेसिकली देखो मैंने आपको बताया कि इंदिरा आवास योजना का किसी भी स्कीम के साथ कोई भी इंटीग्रेशन नहीं था, मगर इस जो पर्टिकुलर स्कीम है इसने हर चीज़, हर स्कीम के साथ, हर पोर्टल के साथ लिंक किया गाइस, ताकि एक पर्टिकुलर मॉनिटरिंग हो और बेनिफिशरीज को बेनिफिट पहुंच सके और जो फंड इतने रिलीज़ हो रहे हैं वो एक पर्टिकुलर वे में चैनलाइज हो सके। आप देखोगे आगे कि कहाँ कहाँ पे इसने लिंक्ड एक मतलब पर्टिकुलर, मुझे बहुत अच्छा लगा कि इस तरह से ये लेवल पे वर्क हो रहा है और इतनी अच्छी इसकी मॉनिटरिंग हो रही है, ठीक है।
तो आ, किसके साथ इसको जोड़ा गया, ठीक है, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण और मनरेगा के अंडर जो भी वर्क मैंने आपको बोला था दिए जाते हैं, तो उसके अंडर उनको भी ये वर्क दिया गया कि उनके जो हाउसेस बिल्ड हो रहे हैं वहाँ पे ये सब थोड़ा वर्क जो है वो भी मनरेगा के जो लेबर हैं उनको दिया गया, ठीक है। फिर क्या किया गया, पाइप्ड ड्रिंकिंग वाटर दिया गया, इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, ये तो बेसिक अम्यूनिटीज़ है, एलपीजी गैस कनेक्शन, तो ये सारा कुछ इनको प्रोवाइड किया जाएगा अलॉन्ग विद हाउसेस, ठीक है। सो ये स्लाइड आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अभी तक इसने कितना परफॉर्म किया है, ठीक है, pradhan mantri awas yojana ग्रामीण ने क्या परफॉर्म किया है अभी तक, ये हम इसमें कवर करेंगे। ओके, सो ओनली 56% जो कंस्ट्रक्शन टारगेट है वो कंप्लीट हुआ है, that is 1.65 crore out of 2.95 crore houses अभी बिल्ड हुए हैं टिल नवंबर 2021 तक, ठीक है। तो ये पॉसिबल नहीं होता कि मार्च 2022 तक ये इतने सारे हाउसेस और बिल्ड किए जा सकते थे। तो कैबिनेट ने क्या किया, फिर बोला कि कोविड नाइन्टीन के कारण, ठीक है, ये सब जो भी काम हुआ है, ठीक है, कंस्ट्रक्शन वर्क बंद भी हो गया था बेसिकली, तो उस दौरान क्या हुआ है कि कोविड नाइन्टीन के दौरान ये स्कीम जो है अपना टारगेट फुलफिल नहीं कर सकी, तो इसलिए उन्होंने एक्सटेंशन किया है pradhan mantri awas yojana ग्रामीण का बियॉन्ड मार्च 2021 टिल मार्च 2024, ठीक है। तो 2024 तक इसका एक्सटेंशन हुआ है। This is the most important thing guys कि कहाँ तक इसका स्कीम का एक्सटेंशन हुआ है, that is March 2024 तक। ओके, सो नेक्स्ट देखते हैं कि अब इस स्कीम में जितने भी बचे हुए हाउसेस हैं, ठीक है, रिमेनिंग 155.75 लाख लाख हाउस होल्ड हैं जो ओवरऑल आउट ऑफ 2.95 करोड़ जो ग्रामीण के लिए सैंक्शन हुए थे, तो उनको इस टाइम पीरियड में कंप्लीट किया जाएगा। ओके, तो याद रखिएगा 2024 तक इसको एक्सटेंड किया गया है pradhan mantri awas yojana ग्रामीण को, ठीक है। तो अर्बन में बेसिकली जो टारगेट था इनका, इन्होंने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया है और इनको और भी जो भी बेनिफिशरीज हैं उनका डाटा मिल रहा है। तो ये भी स्कीम अभी रिसेंटली न्यूज़ आई थी, ये भी स्कीम एक्सटेंड हो सकती है 2024 तक, मगर अभी इसके बारे में कोई न्यूज़ नहीं आई है, ठीक है। तो जब अपडेट मिलेगा, जब आपको भी पता चलेगा, तो आप अपने नोट्स में ऐड ऑन कर लीजिएगा। ओके, सो इसका लॉन्च कब हुआ था, that is 25 जून 2015 में, ठीक है। pradhan mantri aawas yojana का जो अर्बन का लॉन्च हुआ था 25 जून 2015 में हुआ और इसका एम क्या था, वही कि अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोवाइड किया जाए अर्बन एरियाज़ में बाई 2022। तो इम्प्लीमेंट इसको कौन करेगा, वहाँ पे ministry of rural house rural programme करेगी, मगर यहाँ पे कौन करेगा, ministry of housing and urban affairs, ठीक है। तो इसके मिनिस्टर कौन है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, मगर वीडियो एंड होने के बाद में।
तो चलिए अब हम इसके फीचर्स देख लेते हैं pradhan mantri awas yojana के, ठीक है। I hope आपको विजिबल होगा ये। सो फर्स्ट देख लेते हैं, that is all weather housing unit with water, kitchen, electricity and toilet, ठीक है। तो बेसिक अमेनिटीज़ ये तो सब प्रोवाइड करेंगे। और यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है वुमेन एम्पावरमेंट का गाइस, ठीक है। तो इसमें क्या है कि जो भी हाउसेस इसके अंडर बनेंगे तो उनका जो नेम है, ठीक है, वो किसके नाम पे होंगे, वो फीमेल हेड के नाम पे होंगे। किसके नाम पे होंगे, फीमेल हेड के नाम पे होंगे, ठीक है। सो फीमेल हेड के नाम पे होंगे। आमतौर पे आप देखते हैं आपके घरों में भी जो नेम प्लेट लगी होती है, जो जहाँ पे भी आप जाते हैं नेम प्लेट लगी होती है, तो सिर्फ क्या होता है, मेल जो हेड है उसका नाम लिखा होता है, ठीक है। तो श्रीमती वगैरह लिख लेते हैं, तो फीमेल्स का कोई नाम नहीं होता, ठीक है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, जो भी बॉयज़ इस समय इस वीडियो को देख रहे हैं, तो जब आप अपना हाउस बनाओगे, ठीक है, I hope आप बहुत अच्छा घर बनाएंगे अपना, मगर उसमें अपनी वाइफ का नाम भी इंक्लूड कीजिएगा अपनी जो नेम प्लेट होती है बाहर, ठीक है। तो अपने घर के बाहर से ही जो फीमेल्स को इक्वल इंपॉर्टेंस अगर आप दोगे तो ही अंदर आएगी, ठीक है। तो फीमेल्स को भी इक्वल ट्रीटमेंट देने का ये गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है। यहाँ पे उन्होंने बोला कि फीमेल हेड के नाम पे ये हाउसेस नेम्ड होंगे, और अगर वो चाहें तो फीमेल और मेल जो दोनों हेड हैं उसके नाम पे जॉइंटली भी ये क्या कर सकते हैं, वो हाउस का हाउस का नाम करा सकते हैं, ठीक है। मतलब उनके नाम पे हाउस हो सकता है, ठीक है। और अगर आ, क्या बोलते हैं, इन केस की फीमेल अगर जो हेड है वो नहीं है, उनकी डेथ हो गई है या कुछ भी सर्कमस्टांसेस है, तो फिर वो मेल मेंबर है वो ही अपने नाम पे करा सकता है घर, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है गाइस यहाँ पे। सो थर्ड आ जाता है हमारा better quality of life for urban poor, ठीक है। हम उनको अच्छी लाइफ देंगे, जो अर्बन पुअर हैं उनको भी बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ इसके अंडर प्रोवाइड किया जाएगी। सिक्योरिटी ऑफ the tenure दिया जाएगा, adequate physical and social infrastructure दिया जाएगा, ठीक है। ये कुछ फीचर्स हैं, आप पढ़ लीजिएगा थोड़ा इनको, ठीक है। मैंने लिखे भी हुए हैं, ठीक है। आप अब पता नहीं इस स्कीम में क्या आएगा, ठीक है। ये पहली दफ़ा ही ये स्कीम आई है तो मैंने ज़्यादा लिखा हुआ है ताकि आप जो भी इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट्स लगे वो आप खुद से अपने नोट्स में ऐड ऑन कर दीजिए, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ कि फीचर्स में अब थोड़े और डिस्कस कर लेते हैं, वही मैंने लिखा हुआ है बेसिकली। तो इसमें एड्रेस करता है ये urban housing shortage among the urban poor, ठीक है। वही हाउसिंग शॉर्टेज, ठीक है, जिनको कमी है, जिसके पास अच्छे घर नहीं है, तो वो कवर करेगा, ठीक है। तो इंटायर अर्बन एरिया को ये कवर करेगा, जिसमें टाउन्स आ जाएंगे, notified planning areas, development authorities, ठीक है। तो अलग अलग तरह के अर्बन एरियाज उनको आइडेंटिफाई किया जाएगा और उनको हाउसेस प्रोवाइड किए जाएंगे, ओके।
तो बेसिक अमेनिटीज़ यहाँ पे भी रहेंगी, like toilet, water supply, electricity, kitchen, ठीक है। जो भी बेसिक जो अमेनिटीज़, जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती हैं वो यहाँ पे भी प्रोवाइड की जाएगी, लाइक रूरल में की जा रही थी जो, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे वही मैंने आपको बताया कि वुमेन एम्पावरमेंट, ठीक है, provided the ownership the house in the name of the female member और जॉइंट नेम पे, ठीक है। तो एक अगर दोनों ही नहीं है, मतलब फीमेल मेंबर नहीं है, तो वो अकेला भी करा सकता है, ठीक है, मगर प्रोवाइडेड that कि फीमेल मेंबर नहीं होनी चाहिए, अगर वो है तो उन्हीं के नाम पे ये घर होगा, ठीक है। तो प्रेफरेंस यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि प्रेफरेंस इसमें पहले किसको दी जाएगी, डिफरेंशियली एबल्ड पर्सन, तो जो दिव्यांग होते हैं उनको दी जाएगी, सीनियर सिटीजन्स को दी जाएगी, एससी और एसटी को, ओबीसी को, माइनॉरिटी को, सिंगल वीमेन अगर कोई है, ट्रांसजेंडर जो हैं और वल्नरेबल अदर जो वीकर और वल्नरेबल सेक्शन है सोसाइटी के, उनको पहले प्रेफरेंस दी जाएगी हाउसेस के लिए। अब यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्लाइड आ जाती है गाइस, ये the scheme has divided into four verticals या फोर फोकस एरियाज इसके हैं, ठीक है। किसके हैं? Pradhan Mantri Awas Yojana अर्बन के चार फोकस एरिया है, ठीक है। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे वन बाई वन डिटेल में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है गाइस कि चार फोकस एरियाज कौन कौन से हैं, ठीक है, इसमें से क्वेश्चन बन सकता है। So first is in situ slum redevelopment, credit linked subsidy scheme, affordable housing in partnership and beneficiary led construction, ठीक है। एक एक करके हम इन सबको डिस्कस करेंगे, पहले आप पढ़ लीजिए। That is in situ slum redevelopment, that is I S S R, credit linked subsidy scheme that is C L S C L S S and affordable housing in partnership that is A H P and beneficiary led construction that is B L C. Clear? चलते हैं आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जो चार हमने फोकस एरियाज डिस्कस किए उसमें से हमारे जो सी एल एस एस है, ठीक है, ये वाला, ठीक है, जो सेकंड वाला हमने क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी स्कीम जो डिस्कस किया उसमें से ये एक स्कीम है जो कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, जहाँ पे पूरा जो फंड है वो कौन देगा, सेंटर देगा, ठीक है। मैंने बताया था आपको सेंट्रल सेक्टर स्कीम क्या होती है, तो ये सिर्फ स्कीम है जो कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम है इन चारों में से, बाकी सारी कैसी है, सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ठीक है। क्लियर यहाँ तक? फिर आ जाता है आगे, तो इसके अंडर, इस स्कीम के अंडर क्या किया जा रहा है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या करती है, क्रेडिट फ्लो करती है इंस्टीट्यूशंस को, ठीक है। तो क्रेडिट क्या होता है, लोन देना, ठीक है, उन इंस्टीट्यूशंस को, ताकि जो हाउसिंग नीड्स हैं अर्बन पुअर पॉपुलेशन की वो कंप्लीट हो सके, ठीक है। अब यहाँ पे आता है कि बेनिफिट जो है वो किस किस को मिलेगा, ई डब्ल्यू एस को मिलेगा, लो इनकम ग्रुप्स को मिलेगा that is L I जी को, और मिडिल इनकम ग्रुप्स को भी मिलेगा गाइस, ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा। मिडिल इनकम ग्रुप्स को भी अभी इंक्लूड किया गया है। ई डब्ल्यू एस क्या होगा, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन, ठीक है, ये तो पता है ना आपको, इकोनॉमिक वीकर section. Okay, low income group and middle income group को भी इसमें क्या किया गया है, इंक्लूड किया गया है। सो, पहला हम देखते हैं component that is in situ slum redevelopment, that is I S S R, ठीक है। स्लम तो आपको पता है ना, जो झुग्गी झोपड़ियाँ होती हैं, ठीक है, उनको बोलते हैं स्लम एरिया, ठीक है। तो इन सिटू क्या हो गया कि जहाँ पे वो रह रहे हैं वहाँ पे ही उनको हाउसेस प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। तो सेंटर कितना असिस्टेंस दे रही है यहाँ पे, रुपीज़ वन लाख पर हाउस, ठीक है, एक लाख दे रही है एक घर बनाने के लिए, जहाँ पे उनको जो एलिजिबल स्लम ड्वेलर्स हैं उनको इस कंपोनेंट के थ्रू जो लैंड रिसोर्स है वो प्राइवेट डेवलपर के साथ जुड़ के, ठीक है, मिल के और जिस एरिया में वो रह रहे हैं उसी में उनको एक अच्छा सा घर बनाया दिया जाए और बेसिक अमेनिटीज़ भी प्रोवाइड की जाए, that is in situ slum redevelopment, ये इसका पॉइंट है, ठीक है। क्लियर हुआ कि किस तरह से इसमें कितनी असिस्टेंस दी जाएगी और किस तरह से इसमें स्लम एरियाज़ को रीडेवलप किया जाएगा हाउसिंग में। फिर आ जाता है हमारा credit linked subsidy scheme C L S S, जो हमने अभी डिस्कस किया कि वो यही एक स्कीम है जो कि क्या है, हमारी सेंट्रल सेक्टर स्कीम है उन चारों में से, ठीक है। तो इसमें जो बेनिफिशरीज रहेंगे वो कौन रहेंगे, that is E W S, low income group, middle income group, ठीक है, सीकिंग हाउसिंग लोन, जिनको चाहिए क्या, अपने घर बनाने के लिए लोन चाहिए, ठीक है, बैंक से चाहिए या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी से चाहिए या कोई भी अदर इंस्टीट्यूट हो सकता है। तो उनको कितना जो है, ठीक है, किसके लिए दिया जाएगा, बेसिकली कंस्ट्रक्शन के लिए, इन्हांसमेंट के लिए। देखिए अब कंस्ट्रक्शन हो गया कि अगर उनके पास घर है ही नहीं है, पक्का हाउस है ही नहीं है, तो कंस्ट्रक्शन के लिए उनको ये क्रेडिट दिया जाएगा। मगर इन्हांसमेंट हो गया कि किसी के पास एक ही कमरा है, ठीक है, बहुत सारे लोग होते हैं जिनके पास एक ही कमरा होता है, उसमें ही सारा किचन, बाकी सारा सोता वगैरह सोते वगैरह भी वहीं पे है, ठीक है, जहाँ तो उनको कन्वर्ट किया जाए दो तीन चार कमरों में जितने भी उनकी कैपेसिटी है, ठीक है, तो वो हो गया इन्हांसमेंट। और कंस्ट्रक्शन हो गया जब ज़ीरो लेवल से हम कर रहे हैं, ठीक है, तो उनको एलिजिबल कैंडिडेट को दिया जाएगा। और इंटरेस्ट सब्सिडी कितनी मिलेगी यहाँ से सेंटर की तरफ से, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट मिलेगी। कितने अमाउंट के लिए, एक सेकेंड, कितनी सब्सिडी मिलेगी यहाँ पे देखिए, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट सब्सिडी मिलेगी रुपीज़ सिक्स लाख का लोन लेते हो तो उस पर, और चार परसेंट सब्सिडी मिलेगी अगर आप नाइन लाख का लोन लेते हो उस पर, और तीन परसेंट की सब्सिडी मिलेगी अगर आप बारह लाख का लोन लेते हो इत, उस पर आपको ये सब्सिडी मिलेगी, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, तीन इंपॉर्टेंट सब्सिडी होगी, that is six point five four percent and three percent, किस किस अमाउंट पे, सिक्स परसेंट पे, नाइन परसेंट पे, ट्वेल्व परसेंट पे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है गाइस यहाँ पे, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ट्रिक की यहाँ पे कुछ बन रही है क्या, यहाँ पे ट्रिक बन रही है कि six point five percent six lakh पे, फोर परसेंट नाइन लाख पे, ये कोई ट्रिक बन रही है, थ्री परसेंट ट्वेल्व लाख पे, तो थ्री फोर जो ट्वेल्व, ये कोई ट्रिक बनी, मगर फोर टू जो एट प्लस वन, ठीक है, ये आप थोड़ा लिंक कर लीजिए, यहाँ पे कोई इतनी खास ट्रिक बन रही नहीं है, मगर सिक्स पॉइंट फाइव पे तो थोड़ा कर सकते हैं आप, ठीक है, लिंक।
ठीक है, आगे क्या है इसमें, ठीक है, इतना आपको यहाँ पे याद नहीं रखना है, ये मैंने आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन के लिए कि आप पहली दफ़ा ये अगर मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स पढ़ रहे होंगे तो आपको एक ओवरऑल व्यू हो जाए इस स्कीम में है क्या क्या, ठीक है। अगर मैं आपको थोड़ा थोड़ा पढ़ाऊँगी, बीच बीच से उठाऊंगी तो मुझे तो समझ आ जाएगा, मगर आपको ओवरऑल समझ नहीं आएगा कि स्कीम में बेसिकली है क्या। तो मैं आपको पूरा ये कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश कर रही हूँ, तो इसमें से आपको कोई क्वेश्चन बने तो वो I hope निकल ही जाएगा मोस्ट प्रोबेबली। ओके, सो हम डिस्कस करते रहेंगे। जो अगर आपको कुछ मेरे से स्किप हो गया होगा तो आप कहीं से अगर आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लगता है तो प्लीज़ आप नोट्स में अपने एक दो पेज छोड़ दीजिएगा स्कीम्स के बाद, और जो इंपॉर्टेंट कोई करंट अपडेट होती है वो आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपको कोई पॉइंट ना छूटे, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं कि मिनिस्ट्री जो डेजिग्नेट है इसके अंडर वो कौन कौन सी आ जाएगी। H U D C O आ जाएगी, नेशनल हाउसिंग बैंक आ जाएगा, एस बी आ जाएगा और सेंट्रल नोडल एजेंसी आ जाएगी टू चैनलाइज द सब्सिडी, ठीक है। अब सब्सिडी सेंटर देगी मगर किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के अंदर ही देगी, ठीक है। तो ये सारे जो इंस्टीट्यूशन है इसके अंडर आ जाएंगे, ये बेसिकली इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अब हमारा एक क्लैप पोर्टल आ जाता है जो सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है इस स्कीम के अंदर, ताकि वो क्या कर सके, एक तो अच्छे से जो हमारे जो सब्सिडी जा रही है, जो भी इंटरेस्ट रेट मिल रहा है, जो भी लोन मिल रहा है, वो जो इस स्कीम के अंडर मिल रहे हैं, ये पोर्टल उसके साथ डील करता है। और जो मिनिस्ट्री के पास जो ग्रीवियंसेस आते हैं, जो भी उनकी शिकायतें हैं, वो भी फैसिलिटेट करता है, ठीक है। तो आगे हम इस पोर्टल को अच्छे से डिस्कस करेंगे। अभी तक आप ये समझिए कि क्लैप पोर्टल CLSS में, ठीक है, जो क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी स्कीम है, इसको जो फैसिलिटेट, इसमें जो सब्सिडी का जो फ्लो है, चैनलाइज है, वो इस पोर्टल के थ्रू होता है और उसकी मॉनिटरिंग भी इसके थ्रू होती है। ओके ओके सो ये मैंने आपसे पहले ही डिस्कस कर चुका है, रिपीट हो गया सॉरी यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे यही ज्वाइंटली जैसे मैंने बताया कि इनके पास ऑप्शन होता है कि वो दोनों फीमेल और मेल दोनों ज्वाइंटली भी कर सकते हैं। और यहाँ पे एक और ही पॉइंट आता आता है इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये वही इंपॉर्टेंट जो मैंने डिस्कस किया। और यहाँ पे ये आता है कि यहाँ पे ये फर्स्ट ही हाउस होना चाहिए जो बेनिफिशरी अपने नाम पे करा रहा है, ठीक है। ऐसा ना हो कि उनके नाम पे और भी कहीं पे हाउसेज हो, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। उनके पास यही एक हाउस होना चाहिए जो अभी है, और ना ही उनकी फैमिली मेम्बर के नाम पे या किसी भी मेंबर के नाम पे कोई और पक्का हाउस हो किसी भी पार्ट ऑफ द इंडिया में, ठीक है। किसी भी uh, हो सकता है कि आप जम्मू कश्मीर में रह रहे तो आपका बिहार में कोई घर हो या पंजाब में कोई घर हो, तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो आप वो बेनिफिशरी नहीं रहोगे, आपके पास ये सिंगल हाउस होना चाहिए जो पहला हाउस होगा जो इसके अंडर कंस्ट्रक्ट हो रहा हो, ठीक है। तो ये सब इसके अंडर आ जाएगा।
अब नेक्स्ट हमारा आ जाता है अफोर्डेबल हाउसिंग इन पार्टनरशिप। अब ये क्या होता है, ठीक है, तो इसके अंडर क्या करता है, सेंट्रल असिस्टेंस देता है अबाउट 1.5 लाख का, ठीक है। तो ये आप थोड़ा याद रखिएगा कि कौन सी स्कीम में कितना असिस्टेंट सेंटर दे रहा है, ठीक है। शायद ये इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि इसके चार कंपोनेंट हैं, तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो यहाँ पे कितना दिया जाएगा, 1.5 लाख हाउस दिया जाएगा पर E W S, that is economic weaker section को, जो कि गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मिक्स ऑफ the houses हो सकते हैं, ठीक है, जो डिफरेंट कैटेगरी के हाउसेस बन सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे दिया जा सकता है दूसरी जो एल आई जी, ठीक है, लोअर इनकम ग्रुप्स को भी जो बेनिफिट दिया जा सकता है। मगर यहाँ पे पहले ये इंपॉर्टेंट है कि एटलीस्ट 75% जो हाउसेस हैं वो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को दिए जाएँ, ठीक है। ये क्लियर हुआ। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। ये मैंने थोड़ा सा आपको दिया है, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, ये आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है, कि मतलब स्टेट भी अपने लेवल पे कुछ जो है ऊपर नीचे कर सकती है, ठीक है, कि कितना कॉस्ट रहेगा, कितना एग्जेम्पशन रहेगा, ठीक है। तो ये सब आप पढ़ लीजिएगा, ये कितना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाता है हमारा beneficiary led individual house construction enhancement, ठीक है, that is B L C N and B L C E, ठीक है। तो इसके अंडर क्या आता है, इसके अंडर भी रुपीज़ 1.5 लाख ही दिया जाएगा पर ई डब्ल्यू एस हाउस, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि इंडिविजुअल लेड कि इंडिविजुअल की मतलब मदद से ही उस हाउस को कंस्ट्रक्ट किया जाएगा और इन्हांस किया जाएगा, ठीक है। जो इंडिविजुअल है, पर्टिकुलर बेनिफिशरी है, ठीक है, उससे ही मतलब वो ही बताएगा कि हाँ मेरे हाउस में ये सब चीज़ें हैं और इतना मुझे इन्हांसमेंट की ज़रूरत है। तो उसके अंडर मतलब कि बेनिफिशरी लेड, जो बेनिफिशरी है वही बताएगा कि मुझे इतनी क्या है, इतनी ज़रूरत है, और वो एप्लीकेशन सबमिट करेगा, ठीक है। तो अर्बन लोकल बॉडीज़ वो वैलिडेट करेगी इन्फॉर्मेशन जो बेनिफि इंडिविजुअल देगा और एक प्लान बनाएगी जिसके दौरान बेनिफिशरी जो है वो ownership of the land and other detail like economic status and eligibility can be ascertained, ठीक है। तो वो एक पर्टिकुलर लोकल बॉडी जो है वो उस इंफॉर्मेशन जो इंडिविजुअल ने प्रोवाइड की है उसको वो पर्टिकुलर वे में देखेगी और जो ओनरशिप ऑफ the land है और जो अदर डिटेल्स है इकोनॉमिक स्टेटस की, एलिजिबिलिटी की, तो वो सब इसमें वो अर्बन लोकल बॉडी देखेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे भी वही है कि जो असिस्टेंट देगी वो किसके थ्रू देगी, सेंट्रल असिस्टेंस देगी, वो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के थ्रू देगी बाय स्टेट्स एंड यूटीज, ठीक है। ये मैं आपको समझा चुकी हूँ डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र क्या होता है, ठीक है। बेसिकली जो बेनिफिशियरी है उसके डायरेक्ट अकाउंट में ही ये चीज़ जाती है ताकि बीच के जो इंटरमीडिएटर हैं उनको ख़त्म किया जा सके और फंड सीधा बेनिफिशरी के पास पहुँचे।
ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आ जाती है कि affordable rental housing complexes A R H Cs for migrant workers and urban poor, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या पता समझ आ रहा है इस हेडिंग से कि ऐसे हाउसेस जहाँ पे हम अफोर्डेबली रेंट दे सके और वहाँ पे रह सके, ठीक है। तो ऐसे हाउसेस की किसको ज़रूरत थी, ठीक है, माइग्रेंट वर्कर्स को ज़रूरत थी जो कोविड नाइन्टीन के दौरान क्या कर रहे थे, माइग्रेट कर रहे थे, अपने गाँव में वगैरह आ रहे थे, ठीक है। अब उनके पास इतने पैसे तो थे, थे नहीं कि वो क्या कर सके, एक, उम, फाइव स्टार होटल में रह सके या ऐसे हाउसेस में रह सके यहाँ पे हाई कॉस्ट होती है रेंट की, ठीक है। तो अर्बन माइग्रेंट क्या करने लगे, स्लम्स में रहने लगे, अनऑथराइज्ड कॉलोनीज़ में रहने लगे, ताकि वो हाउसिंग की जो कॉस्ट है वो सेव कर सके, ठीक है। तो इस मतलब उनको भी क्या है, डिसेंट हाउस में रहने का क्या है, उनको भी हक है पूरा। तो इसी हक को देखने के लिए या इसी, अ, नीड को कैटर करने के लिए जो ministry of housing and urban affair है, ठीक है, तो उन्होंने एक, अ, जो है एक सब स्कीम लॉन्च की, किसके अंडर, pradhan mantri awas yojana ग्रामीण के अंदर, that is affordable rental housing complexes A R H C S, ठीक है। तो इस स्कीम को क्या करने लगा, इस स्कीम के अंडर क्या किया जाने लगा कि ऐसे हाउसेस बनाए जाने लगे जिसके अंडर वो माइग्रेंट वर्कर्स रह सकें और एक मिनिमम चार्ज ऑफ अमाउंट जो ऐसे रेंट वो दे सके और एक मतलब अच्छे घर में रह सके जिससे उनकी हेल्थ भी ख़राब ना हो और वो अच्छे से रह सकें, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट होता है कि ये जो स्कीम है इसके अंडर सब स्कीम है, तो इसके अंडर क्या किया गया, इम्प्लीमेंट की गई ये दो मॉडल के थ्रू, ठीक है। तो फर्स्ट मॉडल क्या आ जाएगा, Utilising existing government funded vacant houses, ठीक है। हम गवर्नमेंट के बड़े सारे क्वार्टर होते हैं, क्वार्टर होते हैं, ठीक है, यहाँ पे एम्प्लॉयज़ वगैरह रहते हैं, तो जब उनके ट्रांसफ़र हो जाते हैं तो वो वेकेंट पड़े रहते हैं, ठीक है। तो उन हाउसेस को A R H Cs that is affordable rental houses complexes में कन्वर्ट किया जाने लगा थ्रू पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू, ठीक है। तो पहला मॉडल ये हो गया। और दूसरा आ जाता है हमारे पास कंस्ट्रक्शन किया जाने लगा उन, अम, अफोर्डेबल रेंटल हाउसेस का, अ, किसके थ्रू, पब्लिक और प्राइवेट एंटिटीज़ के थ्रू उनकी वेकेंट लैंड पे, ठीक है। अब गवर्नमेंट के पास कुछ ऐसी लैंड भी होती है उनके एरिया में कि जो वेकेंट होती है, जिसमें कुछ नहीं होता, तो उनको भी किसमें कन्वर्ट किया जाने लगा, ए आर एच सीज में, ताकि जो माइग्रेंट वर्कर्स है वो वहाँ पे रह सकें और एक डिसेंट लाइफ जी सकें, ठीक है। तो ये बेसिकली कोविड नाइन्टीन के दौरान ये स्टार्ट किया गया था, ये भी आप याद रखिए, क्या पता एग्जाम में इसके रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए, है ना। तो हम कुछ चीज़ छोड़ेंगे नहीं अपनी तरफ से, मैंने बेस्ट देने की कोशिश की है, जो भी स्कीम के रिलेटेड था, जो भी पोर्टल हैं, जो भी सब स्कीम्स हैं, मैंने कवर करने की कोशिश की है। फिर भी अगर कुछ स्किप हो जाता है तो आप अपने एंड से ज़रूर ऐड ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी मुझे कुछ पता चलेगा तो मैं तो ऐड ऑन करा ही दूंगी, ठीक है। तो रोबस्ट एम आई एस सिस्टम आ जाता है, एक और चीज़ यहाँ पे आ जाता है। तो ये भी एक बेसिकली पोर्टल है, that is management information system, ठीक है। M I S stand for management information सिस्टम। ओके, तो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम जिसके दौरान क्या किया जाने लगा, तो ये इसने हेल्प किया कि सारे के सारे जो स्टेक होल्डर हैं, ठीक है, वो मैनेज कर सके इंफॉर्मेशन जो pertain to physical and financial progress, ठीक है, दोनों तरह से फाइनेंशियली कि कितना पैसा जा रहा है बेनिफिशियल्स बेनिफिशरीज को, ठीक है, कितना पैसा जा रहा है और फिजिकली कितने हाउसेस बिल्ड हो रहे हैं, ठीक है, तो इन दोनों की प्रोग्रेस को देखने के लिए ये रोबस्ट एमआईएस सिस्टम को डेवलप किया गया और इसके अंडर प्रोजेक्ट की इंफॉर्मेशन, फंड यूटिलाइजेशन, बेनिफिशरी की डिटेल, सर्वे सारा कुछ कवर किया जाने लगा इस सिस्टम के दौरान, ठीक है। तो ये भी एक ऑनलाइन ट्रैकिंग सिस्टम था, ये भी याद रखिएगा इस स्कीम के अंडर ही है। तो इसमें है क्या क्या था बेसिकली, जियो टैगिंग, जैसे मैंने आपको बताया था कि ऐसी इमेज ली जाती है जहाँ पे सारी ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड वहाँ पे डिस्कस किया जाता है, ठीक है, तो पूरा यहाँ पे पता चलता है। और इसको भुवन पोर्टल जो नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर का है उसके साथ भी इंटीग्रेट किया गया है, ठीक है, तो उससे भी हम इमेजेस लेते हैं ना, नेशनल रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट एक जो होती है उसके थ्रू से हम इमेजेस लेते हैं, ठीक है, तो उसके साथ भी इसको लिंक किया गया है एमआईएस पोर्टल को, भारत मैप के साथ भी। तो बेसिकली इसको अलग अलग प्रोजेक्ट्स के दौरान जो भी कंस्ट्रक्शन वर्क हो रहे थे, जो भी सर्वे हो रहे थे, तो उसमें सारी इन्फॉर्मेशन जो जो भी वर्क हो रहा था, चाहे वो फंड के रिलेटेड था या फिजिकल कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड था, तो सारा डाटा इस सिस्टम के दौरान क्या किया जाने लगा, देखा जाने लगा। और ये ऑनलाइन एक सिस्टम है और देखिए कितनी सारी चीज़ों के साथ इसको इंटरलिंक किया गया। तो मैं आपको बता ही रही थी कि pradhan mantri awas yojana जो है इसमें सारी स्कीम सारे पोर्टल के साथ इंटीग्रेट किया है ताकि एक वेल डिफाइंड ट्रांसपेरेंट वे में ये सारे काम हो सके, ठीक है। तो इंदिरा आवास योजना में ऐसा कुछ नहीं था, मगर इसने हर चीज़ के साथ इंटीग्रेट किया। देखिए एमआईएस सिस्टम ने फिर उमंग ऐप मोबाइल ऐप के साथ, नीति आयोग डैशबोर्ड के साथ, ठीक है, डीबीटी भारत पोर्टल के साथ भी लिंक किया ताकि वो इन्फॉर्मेशन को डिसेमिनेट कर सके, प्रोवाइड कर सके, ठीक है। तो ओपन है, सब कोई इन्फॉर्मेशन पढ़ सकता है इन साइट्स पे जाके कि कितना कितने सैंक्शन हुए हैं वर्क और कितना अभी चल रहा है, ठीक है, ये सब आप देख सकते हो। फिर हमने एक क्लैप पोर्टल की बात की थी, तो बेसिकली ये क्या है, सी एल एस एस आवास पोर्टल है, that is credit link subsidy scheme का एक आवास पोर्टल है, ठीक है। तो क्लैप पोर्टल इस स्कीम के रिलेटेड आता है। बेसिकली ये वेब बेस्ड पोर्टल है, यहाँ पे सारे स्टेक होल्डर जो इस स्कीम के साथ जुड़े हुए हैं, जो इसको इम्प्लीमेंट करा रहे हैं, एग्जीक्यूट करा रहे हैं, जैसे ministry of housing and urban affair हो गया, सेंट्रल नोडल एजेंसीज हो गया, ठीक है, जो लैंडिंग इंस्टीट्यूशंस हो गए, बेनिफिशरीज हो गए, तो इन सबको इंटीग्रेट किया गया रियल टाइम इन्वायरमेंट में, that is online.
ठीक है। तो ऑनलाइन आप क्लैप पोर्टल पे जाओगे तो आपको सब कुछ डिटेल वहाँ पे मिलती है इन इस स्कीम के रिलेटेड। तो ये सब्सिडी को भी ट्रैक करता है जो बेनिफिशरीज को क्या की जाती है, दी जाती है, और ये भी इनकॉर्पोरेट करता है PMAU mobile app को और उमंग प्लेटफॉर्म को, ठीक है। तो इंटीग्रेशन यहाँ पे हाई लेवल की है हर चीज़ के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे छोटा सा कंसेप्ट है कि कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए कितना फंड दिया जाएगा, टोटल में से फाइव परसेंट एलोकेशन की जाएगी बेसिकली कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, ठीक है। कोई भी स्किल डेवलपमेंट वगैरह हो जाएगी इसमें, है ना। फिर इंफॉर्मेशन, एजुकेशन और कम्युनिकेशन और अदर एक्सपेंसेस के लिए फाइव परसेंट, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, बस मैंने थोड़ा कि आपको थोड़ा आइडिया रहे बेसिकली कि ये भी है कि कैपेसिटी बिल्डिंग अगर कुछ आ गया कि कितना परसेंट दिया जाता है तो फाइव परसेंट आप याद रखिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाता है गाइस, यहाँ पे I don't know कि आपको इतना दिख रहा है कि, ठीक है। तो ये आ जाएगी अभी तक की इसकी परफॉर्मेंस जो भी रिपोर्ट है, ठीक है। ये नेशनल लेवल की आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए ओवरऑल सैंक्शन जो है 1.23 करोड़ हाउसेस का है, ठीक है। डिमांड कितनी है, सैंक्शन कितने हुए हैं, ग्राउंडेड कितने हैं, ठीक है। तो फाइनेंशियल प्रोग्रेस आप यहाँ पे देख सकते हैं, कमिटेड कितने हैं, रिलीज कितने हैं, एक्सपेंडिचर कितने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हाउसेस इन वर्टिकल, कितने हाउसेस हैं, इन्वेस्टमेंट कितनी अप्रूव्ड हुई है और बेनिफिशरी कितने हैं सी एल एस एस के अंडर, ठीक है। क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी स्कीम के अंडर कितने बेनिफिशरी हैं और कितनी सब्सिडी, इंटरेस्ट सब्सिडी है अंडर इसके अंदर, ठीक है। अगर आपको ये अच्छे से नहीं दिख रहा है तो आप इनके ऑनलाइन वेबसाइट पे चेक कर सकते हो और वहाँ से ये डाउनलोड कर सकते हो, ओके। तो यहाँ पे आ जाएगा। अब ये हाउसिंग ये जो है ये स्टेट वाइज है, ठीक है। स्टेट वाइज प्रोग्रेस है कि आंध्र प्रदेश में कितने प्रोजेक्ट हैं, ठीक है। तो हम बेसिकली किसका देखेंगे, अपने जम्मू कश्मीर का देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको दिख रहा हो जे एंड के, ठीक है। अब जूम मैं करूँ अगर इसको, देखिए जे एंड के में अगर हम देखें तो कितने प्रोजेक्ट सैंक्शन हुए हैं, फोर ज़ीरो थ्री। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बेसिकली मैं आपको आइडिया दे रही हूँ कि इस तरह से ये सारा देखो, सारी डिटेल आपको पूरे लेवल पे पता चल जाती है कि कितने हुए हैं, कितने ग्राउंडेड है, कितने सैंक्शनड है, कितने कंप्लीट हो गए हैं, कितनी इन्वेस्टमेंट है। ये इस तरह से ये पूरे पोर्टल का मतलब जो डाटा है रखा जाता है और पूरे अच्छे तरह से ये स्कीम इम्प्लीमेंट हो रही है, ठीक है। तो आप इसको अगर आप देखना चाहते हो ये सब तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से देख सकते हो, ठीक है। तो गाइस ये थी आज की video. Thank you for so much for watching the video, ठीक है। I know थोड़ी वीडियो लंबी हो गई है, मगर मैंने अपनी तरफ से बेस्ट देने की कोशिश की है गाइस। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा, अगर नहीं अच्छी लगती है तो डिसलाइक कर दीजिएगा, ओके। सो बाकी आप खुश रहिए और खुशियाँ बांटते रहिए। My best wishes are always with you. Thank you guys so much. Bye bye, take care.